What's up guys, CH Gaming is here. तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ PUBG mobile lite के जो कंट्रोल्स आप जमाते हो, कस्टम कंट्रोल्स जो आप जमाते हो, जैसे भी आप क्लॉ, टू फिंगर और फोर फिंगर जो भी, तो उनकी कुछ Tips and Tricks मैं आज आपको बताने वाला हूँ। और कुछ गलतियाँ जो कि बहुत से प्लेयर्स करते हैं तो वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप उन गलतियों को सुधार सकते हो। तो गाइस जो भी चैनल पर नहीं हो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लास्ट में एक लाइक भी कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जो पहली चीज़ है कि जो आपको सेट करनी चाहिए वो गाइस की ये देखो, आपको ये जॉयस्टिक दिख रही होगी, देखो सेटिंग्स पे जाता हूँ, कंट्रोल्स पे। गाइस जो न्यू लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि ये जो जॉयस्टिक है इसको अगर अपन बड़ा कर देंगे, जैसे कि वो इतना बड़ा कर लेते हैं, तो सोचते हैं कि उनका मूवमेंट बहुत फास्ट होगा। तो गाइस रुको मैं आपको दिखाता हूँ इसका मूवमेंट। तो गाइस देखो इससे मूवमेंट थोड़ा फास्ट भले ही हो रहा है, लेकिन मतलब आपकी जॉयस्टिक है ना बहुत बड़ी हो जाएगी ना तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम ही होएगी। क्योंकि देखो गाइस जॉयस्टिक बड़ी हो जाएगी तो स्क्रीन पे भी देखो ये आ रही है, और ऐसे आप फास्ट फास्ट अगर मूवमेंट कर रहे हो ना तो आपका मूवमेंट इतना फास्ट हो नहीं पाएगा। आपको ऐसा लगता होगा कि मूवमेंट आपका फास्ट होएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो गाइस इसको बड़ा रखना सही नहीं है, इसको मैं बताता हूँ। कंट्रोल्स को गाइस आप छोटा रखो, जैसे कि गाइस अगर आपने इतना फिफ्टी परसेंट पे से रख दिया है, अब देखो गाइस जैसा छोटा है ना तो आपको बस थोड़ा सा करना पड़ेगा। मतलब कि देखो अभी ये बड़े में आपको इतना इधर तक लेके जाना पड़ रहा था, अब नहीं, अब आपको थोड़ा सा करोगे आप तो थोड़े में भी आपका मूवमेंट कर लेगा आपका प्लेयर। तो गाइस ऐसा करना सही रहेगा। तो गाइस आपको जो अपनी जॉयस्टिक है ना उसको छोटा कर लेना हैगा, तो उससे आपको मूवमेंट करने में आसानी होगी, ठीक है। तो गाइस अब जो सेकंड नंबर पॉइंट है वो ये हैगा कि आप जो ये फायरिंग बटन है आपके, जो कि क्लॉ खेलते हैंगे थ्री फिंगर, वो क्या करते हैं कि अपना जो फायरिंग बटन है जैसे यहाँ से उठा के यहाँ रख देते हैं और इसको फुल साइज़ कर देंगे, और फिर जो ये वाला बटन है इसको भी इसके इधर पे ऐसा रख के फुल साइज़ कर देते हैं, ऐसा कुछ ऐसा कर देते हैं गाइस। ज़्यादातर लोग मतलब ऐसे ही करते हैं जो कि क्लॉ खेलते हैं ना, वो ज़्यादातर लोग ऐसा कर देते हैं, ऐसा रख देते हैं यहाँ। तो गाइस ऐसा करने में ना सही नहीं है, मतलब ऐसा करने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। क्योंकि देखो गाइस अपन ने मान लिया कि अगर आप थ्री फिंगर खेल रहे हो तो आपकी जो एक हैगा थंब, लेफ्ट हैंड वाला जो थंब है वो रहेगा जॉयस्टिक पे, इससे आपकी जॉयस्टिक काम करेगी। आपकी जो राइट हैंड वाला थंब है उससे आपका क्रॉस एयर आप कंट्रोल करोगे, और फिर जो आपकी जो राइट हैंड जो लेफ्ट हैंड वाली जो फिंगर है जिसको आप क्लॉ पे ऐसा रखोगे तो उससे आप करोगे फायर, ठीक है।
तो गाइस ये तीन फिंगर आपकी यूज़ हो जाएंगी, ठीक, इसमें क्लॉ खेलने में। तो लेकिन अगर गाइस देखो, अगर आपने यहाँ पे दो बटन रख दिए ना, तो देखो पहली बात तो आपका टच अगर अच्छा नहीं है, फ़ोन का टच रिस्पॉन्स, तो आपको बहुत दिक्कत हो सकती है। क्योंकि अगर आपने यहाँ पे दो बटन रखी हैं और आप क्लिक कर रहे हो एक बटन पे, तो देखो एक बटन, एक तो आपका जॉयस्टिक पे है पहले से ही, दूसरे से आपका क्रॉस हेयर कंट्रोल हो रहा है, तीसरे से आप कर रहे हो फायर। तो गाइस अगर ऐसे में आपका जो आगे वाला बटन रखा है, जो इस साइड में है ये वाला बटन, इसको पे नहीं, अगर आपका इस पर क्लिक होता है और धोखे से इन दोनों पे अगर आपका क्लिक हो जाता हैगा, तो गाइस ऐसे में ना आपका फ़ोन हैंग होएगा, क्योंकि एक साथ फिर चार टच काम करेंगे। क्योंकि अगर दोनों पे टच हुआ तो फिर गाइस देखो आपका अच्छे से नहीं चलेगा और आपका फिर हैंग होगा। तो फिर उसके बाद या तो आपका अगर तीन टच अगर आपका सपोर्ट करता है फ़ोन तो फिर फिर तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका टू टच या फिर थ्री मतलब अच्छे से नहीं करता है, तो फिर आपने जो ये यहाँ पे बटन रखे हैं ना, इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो दोनों पे अगर क्लिक हुआ ना, तो यहाँ से या तो ये आपका मूवमेंट या फिर क्रॉस एयर का मूवमेंट, इन दोनों में से कोई एक चीज़ आपकी रुक जाएगी। मतलब कि ऐसा अगर आप भगते भगते क्रॉस एयर कर रहे हो और फायर कर रहे हो ना, तो ऐसे में आपका क्रॉस एयर फिर काम करना बंद कर देगा। और ऐसे में कभी कभी आप भग रहे हो और धोखे से आप फायर कर रहे हो, दोनों बटन पे एक साथ क्लिक हो गया ना, तो आपका क्रॉस एयर एकदम से आपकी जॉयस्टिक छूट जाएगी और ऐसा। तो गाइस ऐसा प्रॉब्लम हो सकती है आपको। तो गाइस सबसे सही तरीका हैगा बटन रखने का, मैं आपको बताता हूँ। गाइस आपको करना ये हैगा कि जिधर पे आप टच करते हो ना आप क्लॉ के लिए, वहाँ पर आपको ये मेन वाला बटन रखना है। जैसे कि ये एक बटन को आपको रखना है फुल साइज़ करके, और जो ये दूसरा वाला बटन है ना, इसको आपको यहाँ रखना है, मतलब एकदम कोने में रखना है, और इसको कर देना है आपको एकदम स्मॉल, बिल्कुल छोटा करना है, और सबसे ज़्यादा एकदम कोने में घुसेड़ देना है इसे। और फिर उसके बाद इसको पूरा ट्रांसपेरेंट कर देना है, ठीक है। इसको पूरा आपको ट्रांसपेरेंट, जिससे गायब ही हो जाएगा तो ये, और फिर उसके बाद आपको सेव कर देना है। तो गाइस ऐसे में देखो अब आपके पास बचा हुआ है एक बटन, ठीक है। तो अब ऐसे में आपका थोड़ा कॉन्सेंट्रेट भी रहेगा कि आप सही जगह पे क्लिक भी कर पाओगे और ऐसे आप मूवमेंट करते करते फिर फायर वायर सब कुछ कर पाओगे। तो गाइस ऐसा आपको करना है, ठीक है। आपको दो बटनों को एक साथ नहीं रखना है, आपको एक बटन को ही रखना है साथ में, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं थर्ड नंबर टिप की तरफ। तो गाइस जो थर्ड नंबर टिप है वो ये है कि गाइस देखो आप मतलब गाड़ी में बैठे हुए हो और आपका टीममेट गाड़ी चला रहा है और आप पे होती है कि फायरिंग, ठीक। अगर आप पे फायरिंग हो रही है या फिर आपको दिख गया कि सामने बंदा है और आप ऐसे सीट चेंज मतलब आप पीछे बैठे हो, ठीक है, और आप बंदे को ऐसे मारना चाह रहे होगे तो आप ऐसे कभी कभी ऐसे मारते हो, नहीं तो आप सोचते हो स्कोप खोल के। तो ऐसा होता है कि गाइस अभी देखो मेरा जो स्कोप का बटन है और जो एग्जिट का बटन है वो एक ही जगह पे रखा है। तो ऐसे में अगर मैं देखो स्कोप खोलता हूँ तो स्कोप ऐसे आप सोच रहे हो स्कोप खोल के ऐसे आप बंदे को मार दोगे चलती कार में, तो कभी कभी ऐसा होता है स्कोप की जगह एग्जिट का बटन दब जाता है, तो आप चलती कार में से गिर सकते हो, ठीक है। जैसे कि आप ये बैठे हुए हो पीछे और आपने देखा कि यहाँ से फायरिंग हो रही है, ये पेड़ के पास बंदा आएगा और आपकी कार चल रही है, तो आप स्कोप खोलोगे तो हो सकता था स्कोप खोलने की जगह धोखे से आपका एग्जिट का बटन दब जाए, तो ऐसे में आप गिर सकते होगे। तो ऐसे सबसे सही तरीका हैगा कि जो आपका एग्जिट का बटन है ना, उसको आपको स्कोप के बटन के पास नहीं रखना चाहिए। वैसे देखो जैसे आपका ये एग्जिट का बटन है तो आपको इसे रखना चाहिए हमेशा यहाँ सेंटर में। गाइस हमेशा आपका एग्जिट का बटन को आपको रखना चाहिए सेंटर में। गाइस देखो इससे आपका सेंटर में, क्योंकि आपको चलती कार में सेंटर में कुछ मतलब ज़रूरत पड़ेगी नहीं। नीचे रखो गाइस सेंटर में आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको लग रहा है कि आपका ये जो बटन है ये क्रॉस एयर के ऊपर आ रहा है तो थोड़ा सा आप उसे कर सकते हो, जैसे कि यहाँ कर लो, थोड़ा सा नीचे इधर, ठीक, इधर आप सेट कर लो उसे। गाइस अब देखो आपको मतलब दिख रहा है कि अब वहाँ पे बंदा आएगा, तो देखो अगर आप ऐसा स्कोप खोलते होगे तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी स्कोप खोलने में, तो क्योंकि देखो आपका एग्जिट का बटन अब वहाँ पे आ गया नीचे, तो वहाँ पे तो आपको टच करने की कभी ज़रूरत पड़ती नहीं है कि जब रिवाइव रिवाइव के लिए, जब तो कोई कार में तो आप रिवाइव करोगे नहीं, तो इसलिए ज़रूरत तो पड़ेगी नहीं आपको, तो इसलिए आपको यहाँ पे रखना चाहिए एग्जिट का बटन। स्कोप के पास अगर आपका भी एग्जिट का बटन रखा हैगा तो उसे वहाँ से हटा के यहाँ सेंटर में रख दो, नहीं तो फिर चलती कार में से दिक्कत हो सकती गिरने पे। तो गाइस जो फोर्थ नंबर टिप है और मतलब जो मैं बता रहा हूँ वो ये है कि गाइस देखो आपका जो यहाँ पे नेट रखने का जो ऑप्शन है, मतलब नेट आपके ओपन करने का, तो गाइस इसे यहाँ पर जो ये पहले से जो सेट आता है ना जिस जगह, वहाँ से आपको हटा लेना चाहिए। क्योंकि देखो गाइस अगर आपके सामने कोई बंदा है, अगर आप उससे फाइट कर रहे हो तो आपने उससे फाइट करी और आपकी रिलोड पे चली गई गन, या फिर आपने रिलोड पे क्लिक करा, ठीक, देखो आपने रिलोड वाले, जैसे कि आपने रिलोड वाले पे क्लिक करा तो धोखे से हो सकता है कि आपका रिलोड वाले पे क्लिक होने की जगह अगर आपका नेट पे क्लिक हो गया ना तो आपका प्लेयर अपने आप नेट कर देगा, ठीक।
गाइस जैसे कि आपने देखो ये आपने फाइट कर रहे हो और आपने रिलोड पे दबाया, लेकिन रिलोड पे दबा नहीं और आपका धोखे से उसकी जगह पे नेट पे दब गया, ठीक। तो फिर आपका प्लेयर हैगा वो अपने आप अगर नेट करा तो आपके टीममेट होंगे तो आप पूरा स्क्वाड लेके उड़ जाओगे। तो भाई इसलिए इसे यहाँ नहीं रखना चाहिए। देखो मैं बताता हूँ सेट कैसे करना चाहिए इसे। गाइस वो जो नेट वाला ऑप्शन है वो ये हैगा ये, तो इसको आपको ये वाला जो नेट का ऑप्शन है ना इसके ऊपर रखना चाहिए डायरेक्ट इसके, और ये जो रिलोड का ऑप्शन है ना इसको थोड़ा सा इधर रखना चाहिए, और ये रिलोड का ऑप्शन को बड़ा कर दो आप थोड़ा, तो इससे अच्छे से क्लिक भी हो जाएगा। गाइस अब देखो अब आपका जो वो वाला ऑप्शन है नेट वाला वो यहाँ आ गया है। तो अब आप अगर फायर करते हो और फिर उसके बाद दबाते हो तो आपके रिलोड पे ही क्लिक होगा, आपके नेट वेट पे क्लिक नहीं होगा। तो आपको नेट वाले ऑप्शन को साइड में रखना है और रिलोड के जो बटन है उसको आपको बड़ा कर देना, ठीक है। तो गाइस जो फिफ्थ नंबर टिप है वो ये है कि आपके जो जो भी ये कंट्रोल्स हैं ना जो आपने जमा के रखेंगे उनको सबको आपको ट्रांसपेरेंट कर लेना। अभी नहीं, मतलब अगर अभी आप ट्रांसपेरेंट कर लोगे तो अभी शायद आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि बहुत से लोग हैं मतलब जो अभी अभी जिनने खेलना स्टार्ट करा, अगर वो कंट्रोल को ट्रांसपेरेंट कर लेंगे तो फिर उनको मतलब दिखेंगे नहीं कि उनके कंट्रोल्स हैं किधर, तो ऐसे में फिर वो ढूंढेंगे कि कहाँ ये वो। तो गाइस जैसे अगर आप बहुत मतलब खेल रहे हो, दो तीन महीने से खेल रहे हो और अब आपकी आदत हो गई, अब आपको कंट्रोल्स पे मतलब बार बार देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कि कंट्रोल कौन सा कंट्रोल कहाँ रखा है ये वो, तो फिर आपको अपने ट्रांसपेरेंट कर लेने चाहिए सारे कंट्रोल्स को। जैसे कि ये फायरिंग बटन है, इसको पूरा आप ट्रांसपेरेंट कर लो। ये जॉयस्टिक है तो इसको तो आप रहने दे सकते हो, और रिलोड बटन है इसको ट्रांसपेरेंट, इस बटन को भी ट्रांसपेरेंट कर सकते हो। और फिर उसके बाद जॉयस्टिक को वैसे करना चाहो तो आप कर सकते हो ट्रांसपेरेंट, इसे भी कर लो। ये जंप बटन को कर लो ट्रांसपेरेंट, इसको भी कर लो, और क्राउच बटन को भी, नेड वाले बटन को भी आप ट्रांसपेरेंट कर सकते हो। और गन चेंज करने वाले को रहने देना, गन चेंज वाले को ट्रांसपेरेंट मत करना, नहीं तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके पास गन कौन सी है। बैक वाले बटन को आप कर सकते हो ट्रांसपेरेंट, और पीक वाले बटनों को भी आप कर सकते हो ट्रांसपेरेंट। रिवाइव के बटन को मत करना, रिवाइव के बटन को रहने देना, ठीक है। और ये जो प्लेयर वाले नेम लेके आते हैं ना, इनको भी आप चाहो तो पूरा ट्रांसपेरेंट मत करो, थोड़ा बहुत तो कर ही लो, फोर्टी परसेंट आप कर सकते होगे ट्रांसपेरेंट इन्हें। और फिर उसके बाद नेड वाले ऑप्शन को भी मत करना, जिससे आपको पत, फिर पता नहीं चलेगा कि कौन सा नेड है आपके पास, ठीक है। आई बटन को आप ट्रांसपेरेंट कर सकते हो क्योंकि आपको पता रहेगा कि आई बटन है किधर। और फिर उसके बाद ये वाले बटन है, इसको भी ट्रांसपेरेंट आप कर सकते हो, ठीक। और किट वाले बटन को आप ट्रांसपेरेंट मत करना, ठीक है। अब देखते हैं गाइस अब देखो, मतलब गाइस देखो आपको कितना पूरी फ्री स्क्रीन मिल रही है। और अब आपको अगर आ, आपको पता है कि कौन से आपके कंट्रोल्स कहाँ हैं तो फिर आप आराम से देखो खेल भी पाओगे। तो गाइस अभी आपको अपने कंट्रोलर को ट्रांसपेरेंट नहीं करना, जब आपको पूरा अच्छे से पता चल जाएगा कि हाँ आपके ट्रांसपेरेंट मतलब आपको पूरा पता है कि आपके कौन सी बटन कहाँ आएगी, तब आपको फिर ट्रांसपेरेंट करना है अपने बटन को, ठीक है। अगर आपने अभी से अपने बटन को ट्रांसपेरेंट कर लिया ना तो फिर उसके बाद आपको समझ नहीं आएगा कि कौन सा आपका बटन कहाँ रखा था, तो फिर उसके बाद आपको पूरा रीसेट ही करना पड़ेगा, क्योंकि उसके बाद आपको दिखेंगे ही नहीं कि कहाँ पर है, तो आप वापस उन्हें पहले ऐसा भी नहीं कर पाओगे, इसलिए। ठीक है गाइस, तो आपको अपने बटनों को ट्रांसपेरेंट कर लेना हैगा अगर आपको पूरा याद हैंगे कहाँ पे कौन से कंट्रोल है तो, ठीक है। तो इससे देखो गाइस आपको कितना अच्छा मतलब एकदम पूरा अगर आपको दिख रहा है कि कहाँ पे बंदे हैं, कहाँ बार बार आपके कंट्रोल से वो बीच में नहीं आ रहे हैंगे, तो ऐसे में अच्छा रहता है। ठीक है गाइस, तो गाइस ये थी आज की पांच tips and tricks controls के लिए PUBG mobile lite की। तो अगर आपको कुछ समझ नहीं आया हो तो मुझे कमेंट करके बता देना, तो वो मैं आपको कमेंट में समझा दूंगा कि कैसे कैसे आपको कंट्रोल्स जमाने हैं। और अगर कुछ पूछना हो आपको तो आप चाहो तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, मेरी एक गेमिंग वाली मैंने आईडी बना के रखी है, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो गाइस ये था आज की वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।